नमस्कार दोस्तों अभी अभी दो मिनिट पहले कि सबसे बड़ी और बेहद बुरी खबर सामने आ रही है लड़की को दस लड़कों ने अचानक से घेरा और सड़क पर पटक कर जो कहा कि आज जान से मारेंगे या फिर आपके बच्चा पैदा करेंगी जियां सात्यों बता दें इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है राजस्तान से और राजस्तान के दोसा सहर में कोलेज की छात्रा के साथ हैवानियत की मामली में बड़ा अपडेट सामने आया है अपनी ही कॉलेज के दस छात्रों की हैवानियत की सिकार हुई लड़की ने वोस में आने के बाद पुलिस को अपना बयान दे दिया है युवती का कहना है कि लड़कों ने उसे घेर कर छेड छाड की फिर सडक पर गिरा दिया और रेप करने की कोशिश की आरोपियों ने कहा कि आज या तो तुझे मारेंगी या तेरे बच्चा पैदा करेंगी पुलिस आरोपियों की तलास कर रही है लेकिन उनका कोई भी सुराग अभी तक नहीं लगबाया है पुलिस के अनुसार पीडिता के साथ छेड छाड की ये हरकत है दो पहर में ITI कोलेज के पास हुई थी पीडिता ने जब आरोपियों का विरोध किया तो उन्होंने उससे जबरदस्त तरीके से मार पीट की पीडिता ने पुलिस को दिये बयानों में बदाया कि आरोपियों ने उसे खूब टॉर्चर किया पीडीता चात्रा ने बयानों में कहाए कि हातों में लाठी डंडे लिए आठ दस लड़के कॉलेज के बहार मिले थे उसके बाद उससे छेड़ चाड़ और मारफीट की गई पीडीता के बयानों के आधार पर महिला थाने में आरोपियों के खिलाप ऐफाई आर दर्ज की गई है ऐफाई आर में मुख्य आरोपी धर्मिन्दर मीन साही ते दस लड़कों के खिलाप केस दर्ज किया गया है वहीं सात्यों शिकायत के बावजूद कोलेज प्रबंदन पल्ला ज्हाड लिया है लेकिन साथ यों बता दे, दिन पे दिन, बहन बीटियों के साथ इस प्रिकार की जो घटनाय हैं लगतार सामने आ रही है अपरादियों के होशले लगतार बुलंद हो रहे हैं ऐसे अपराधियों को दूस्तु केसी सजा मिलनी चाहिए कॉमेंट बॉक्स में आवे से बताएं पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को कर ले सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि देश दुनिया से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर सबसे पह दन्यवा दोस्तु जै हिंद जै भारत वंदे मात्रम